कालू कौवा बहुत कंजूस था। वो तो इतना कंजूस था कि रुपए पैसा अपने घर परिवार पर भी खर्च ना करता था, बल्कि हर समय पुरानी चीजें ही ढूंढता रहता। एक दिन गोरी कौवी कालू की पत्नी अपने पति कालू कौवे से कहती है, कालू जी ठंड बढ़ गई है, मैंने आपको कितनी बार कहा है जग्गू के लिए गरम टोपी ला दें, आप हैं कि मेरी एक नहीं सुनते।
मैं गया था पूछने, टोपी की कीमत पूरे सौ रुपए थी, इसलिए नहीं लाया। मम्मा, तो क्या मैं ठंड के मौसम में टोपी नहीं ले सकूंगा? ले दूंगा बेटा, ले दूंगा, बस दाम थोड़े कम हो लें, मैं आपको अच्छी वाली टोपी ले दूंगा।
बहुत हो गया कालू जी, आज जाओ और मेरे बेटे के लिए टोपी लेकर आओ। फिर बार बार कहने पर कालू कौवा अपने घर से निकल जाता है। वो बाजार जाने की बजाय इंसानों के गिराए हुए कचरे की तरफ जाता है और वहाँ उसे एक गंदे नाले के पास से एक गिरी हुई पुरानी टोपी मिल जाती है। कालू कौवा वो टोपी उठा लेता है और उसे लेकर सीधा नदी पर जाता है। कालू कौवा वो टोपी नदी के पानी से धोता है और फिर घर चला जाता है।
मैं ले आया, मैं अपने बेटे के लिए टोपी ले आया। मम्मा मम्मा, ये टोपी तो गीली है। हाँ हाँ, रास्ते में टोपी मेरी चोंच से नदी में गिर गई थी। इसे थोड़ी देर रख दो, जब सूख जाए तो फिर ले लेना।
कालू, कहीं तुम मेरे बेटे के लिए किसी की फेंकी हुई टोपी तो नहीं ले आए हो?
नहीं नहीं गोरी, तुम्हारी कसम, नहीं लेकर आया हूँ।
ऐसे ही दो चार दिन गुजर जाते हैं और फिर एक दिन गोरी कालू से कहती है, कालू मेरे जग्गू के दांत बहुत गंदे हो गए हैं, जाओ और मेरे जग्गू के लिए एक नया टूथब्रश तो ला दो। ये सुनकर कालू कौवा सोचता है,
अब फिर मुझे पचास रुपए लगाना होंगे।
किन सोचों में खो गए कालू, मैंने टूथब्रश लाने को कहा है।
अच्छा अच्छा, जाता हूँ।
फिर कालू कौवा अपने घर से निकलता है। वो उड़ता हुआ जा रहा था। जब वो पहाड़ों के पास पहुंचता है तो उसकी नज़र नीचे जाती है, जहां उसे चील के घर में वॉशरूम के पास उसका टूथब्रश नजर आता है। कालू तुरंत वहां आता है, इधर उधर देखता है, चील वहां नहीं थी। कालू चील का टूथब्रश उठाकर वहां से भाग जाता है। कालू जी, कितने का आया है टूथब्रश?
पूरे पचास रुपए का आया है, अच्छे वाला लाया हूँ।
फिर जग्गू अपने टूथब्रश से अपने दांत साफ करता है।
मम्मा मम्मा, देखे तो मेरे दांत कितने सफेद हो गए हैं।
कालू जी, अब मुझे भी एक नया टूथब्रश ला कर देना, मेरा टूथब्रश एक साल पुराना है।
एक नया ले तो आया हूँ, सब इससे ही बारी बारी अपने दांत साफ करेंगे।
जग्गू नदी पर बैठा था कि अचानक जग्गू के कुछ पंख गिर जाते हैं। वो डर जाता है और रोने लगता है।
मेरे पंख, मेरे पंख कैसे गिर गए?
चिड़िया जो पास में ही बैठी थी, जग्गू कौवे को रोता देखकर वहां आती है। जग्गू बेटा, क्यों रो रहे हो?
आंटी, आंटी, मेरे पंख गिर गए हैं।
चिड़िया ये देखकर बहुत हैरान होती है। जग्गू बेटा, आपको तो पंख झड़ की बीमारी लग गई है, चलो मैं आपको आपके घर छोड़ देती हूँ। गोरी बहन, जल्दी से जग्गू को बुलबुल के पास ले जाओ। जग्गू को पंख झड़ की बीमारी लग गई है, अगर दवा ना ली तो जग्गू के सारे पंख गिर जाएंगे और फिर जग्गू उड़ भी नहीं सकेगा।
कल तक तो मेरा बेटा ठीक था, फिर कैसे अचानक ये बीमारी मेरे बेटे को लग गई? खाली होगी कोई उल्टी सीधी चीज।
फिर गोरी और कालू जग्गू को साथ लेकर बुलबुल की तरफ जाते हैं। चिड़िया भी उनके साथ ही जाती है। ये बीमारी तो केवल हमारे जंगल में चील को है, आपके बेटे को ये बीमारी कैसे लग सकती है? क्या चील के घर से कोई चीज लाकर तो नहीं खाई? ये सुनकर कालू परेशान हो जाता है क्योंकि उसने चील का टूथब्रश जो चुरा कर ला कर दिया था जग्गू को।
नहीं नहीं, हम तो कभी चील के घर ही नहीं गए।
फिर कालू आहिस्ता से बोलता है,
गोरी, मुझे मारना ना, मुझसे बड़ी गलती हो गई है। क्या?
क्या गलती हुई है कालू?
गोरी, मैं जग्गू के लिए जो टूथब्रश लाया था वो नया नहीं था, वो मैं चील का चुरा कर लाया था। शायद इसलिए मेरे बेटे को चील वाली बीमारी लग गई है।
कालू, तुम इतनी घटिया हरकत भी कर सकते हो और वो भी अपने बेटे के साथ। बेशरम, अगर मेरे बेटे के पंख ठीक ना हुए तो मैं तुम्हें भी गंजा कर दूंगी। मैंने दवा दे दी है, मुझे विश्वास है कि दस दिन में जग्गू के पंख फिर से आएंगे। हाँ, मगर वो टूथब्रश जग्गू दोबारा इस्तेमाल ना करे, उससे तो मैं घर जाकर कालू तुम्हारे दांत साफ करूंगी।
मुझसे गलती हो गई, मैं फिर कभी ऐसा नहीं करूंगा। गोरी प्लीज और चिड़िया बहन, किसी को ना बताना, मुझे माफ कर दें।
फिर ऐसे कालू कौवा सबके सामने शर्मिंदा होता है। वो तीनों पक्के दोस्त थे, वो हमेशा साथ रहते, जहाँ भी जाते एक साथ जाते। कुकू जो रानो चिड़िया का बेटा था, जग्गू कौवा जो गोरी कौवी का बेटा था और किकी जो लूसी कबूतरी का बेटा था। वो सब नदी पर बैठे हुए थे कि कुकू अपने दोस्तों से कहता है, यार जग्गू, मैंने कभी सरसों के फूल नहीं देखे। मेरा सरसों के फूल देखने को बहुत मन कर रहा है।
मैंने एक बार सरसों के फूल देखे तो थे, मगर ये नहीं पता कि सरसों के फूल कहाँ होते हैं।
ये सुनकर उनका तीसरा दोस्त किकी कहता है,
मेरी दोस्त तितली को सब पता है, उसे सब पता होता है फूल कहाँ होते हैं। हम मेरी दोस्त तितली के पास जाते हैं।
सच? फिर तो आज मजा ही आ जाएगा, हम शाम से पहले पहले घर लौट आएंगे। फिर वो तीनों दोस्त किकी की दोस्त तितली की तरफ उड़ते हैं। किकी को पता था कि उसकी दोस्त तितली का घर कहाँ है, इसलिए वो जल्द ही वहाँ पहुँच जाते हैं।
दोस्त कैसी हो? ये कुकू है और ये जग्गू, ये मेरे दोस्त हैं।
मैं ठीक हूँ, मुझे आपके दोस्तों से मिलकर बहुत खुशी हुई।
मेरा सरसों के फूल देखने को दिल कर रहा था।
हमें पता नहीं कि सरसों के फूल कहाँ मिलेंगे। क्या आप हमें बता सकती हैं दोस्त?
मैं तितली हूँ, मेरी फूलों से दोस्ती है और मुझे सब पता है। मैं आपको सरसों के फूलों के पास लेकर जाती हूँ, आप मेरे पीछे पीछे आए। ऐसे वो सब तितली के पीछे पीछे उड़ते हैं। जल्द ही वो सब पहाड़ों की दूसरी तरफ सरसों के खेत में पहुंच जाते हैं, जहां सरसों के फूल ही फूल थे। ऐसा लग रहा था जैसे जमीन का रंग जर्द हो गया हो। कुकू तो सरसों के फूल देखकर बहुत खुश हो रहा था। मैं आज बहुत खुश हूँ, ये नज़ारा सच में देखने लायक है।
चलो हम सब खेलते हैं।
कीकी, अब मुझे जाना होगा। मैं अपनी मम्मा को बताए बिना आई थी, मम्मा मेरे लिए परेशान होंगी। धन्यवाद दोस्त, बाय। ऐसा कहते हुए तितली वहाँ से चली जाती है।
चलो जग्गू और कुकू, हम छुपन छुपाई खेलते हैं।
ऐसे वो सब खेलने लग जाते हैं। कुकू और कीकी सरसों के फूलों में छुप जाते हैं और जग्गू उन्हें ढूंढता है। वो सब बहुत मजा करते हैं। खेलते खेलते जग्गू कौवा थोड़ी दूर एक पेड़ पर जाता है। वहाँ एक घोंसला था जिसमें एक अंडा पड़ा हुआ था।
मेरी मम्मा को अंडा पीना बहुत पसंद है। अगर मैं ये अंडा चुरा लूं और मम्मा को जाकर दूं तो मेरी मम्मा बहुत खुश हो जाएंगी।
ऐसा सोचते हुए जग्गू कौवा वो अंडा चुरा कर एक थैली में डाल लेता है। समय गुजरने का पता ही नहीं चलता और शाम हो जाती है। जग्गू और कीकी बहुत खेल लिया, अब घर चलें, शाम हो गई है, मम्मा परेशान होंगी।
हम अगले संडे फिर यहाँ आएंगे।
ऐसे वो तीनों दोस्त वहाँ से घर वापस उड़ते हैं। जग्गू तो कुछ ज्यादा ही तेज उड़ रहा था क्योंकि उसने तोते का अंडा जो चुराया हुआ था।
मेरा अंडा, मेरा अंडा कहाँ चला गया? अभी अभी तो मैं यहाँ छोड़ कर गया था अपना अंडा, फिर इतनी जल्दी मेरा अंडा कहाँ जा सकता है?
फिर मिट्ठू तोता अपने पड़ोसी पक्षी के पास जाता है और उससे अपने अंडे के बारे में पूछता है।
अभी अभी तीन छोटे पक्षी यहाँ सरसों के फूलों में खेल रहे थे। हो सकता है वो आपका अंडा चुरा ले गए हों।
मैं अपने अंडे को कुछ नहीं होने दूँगा।
ऐसा कहते हुए मिठू तोता उन छोटे पक्षियों के पीछे उड़ता है। मिठू तो बिजली की तेज़ी के साथ उड़ रहा था। यार जग्गू, ये आपकी थैली में क्या है?
सरसों के फूल। मैंने कुछ सरसों के फूल तोड़े थे, वो हैं मेरी थैली में।
वो सब ऐसे बातें करते हुए जा रहे थे कि पीछे से मिठू तोता आकर उन्हें रोक लेता है। रुको रुको शरारती बच्चों, रुको, मेरी बात सुनो। मिठू अंकल, क्या हुआ? हमें घर जाने दें, हमें पहले ही बहुत देर हो गई है। मिठू को देखकर जग्गू कौवे के तो पसीने ही छूट जाते हैं।
कहाँ है मेरा अंडा? कहाँ है? सीधे से बताओ, अगर ना बताया तो मैं तुम सबको पकड़कर अपने साथ ले जाऊँगा।
ये सुनकर किकी और कुकू रोने लग जाते हैं।
मिठू अंकल, हम चोर नहीं हैं, हम तो वहाँ खेलने गए थे। प्लीज़ हमें घर जाने दें।
मुझे लग रहा है तुम ऐसे नहीं मानोगे। ओए कौवे, लाओ अपनी ये थैली, मुझे दो, क्या है इसमें?
मिठू अंकल, इसमें सरसों के फूल हैं।
परंतु मिठू तोता वो थैली जग्गू से छीन लेता है। वो जब उसे खोलता है तो उसमें उसका अंडा था। चोर चोर कहीं के, तुम तीनों मेरा अंडा चोरी करके ले जा रहे थे, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। किकी और कुकू को तो अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हो रहा था।
जग्गू, तुम ऐसा भी कर सकते हो, मैंने नहीं सोचा था। आपने बहुत गलत किया और तुम्हारी चोरी ने हम सबको चोर बना दिया।
फिर वो सब रो रो कर मिठू से माफ़ी मांगते हैं, जो उन्हें माफ़ कर देता है और अपना अंडा लेकर वापस चला जाता है। जग्गू कौवे ने अपने दोस्तों के सामने अपना विश्वास खो दिया था।
जग्गू, आज से तुम्हारी और हमारी राहें जुदा हुई, तुम चोर हो।
जग्गू उन्हें आवाज़ें देता है, मगर कुकू और किकी दूसरे रास्ते से वहाँ से चले जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें कभी भी ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए जिससे हमें बाद में शर्मिंदा होना पड़े और हमारे दोस्तों का विश्वास हमसे टूट जाए।